शिमला के राम मंदिर में राम नवमी के उपलक्ष पर हर वर्ष की भांती स्वर्ष भी राम कथा का आयोजन किया गया इस मौके पर भारी संख्या में लोगों ने अपनी उपस्थिती दर्च करवा कर कथा का श्रवन किया वहीं इस तोरान मंदिर में भंडारे का भी आयोजन किया गया शिमला के राम मंदिर में राम नवमी का पर्व बड़ी धूमधाम से मनाया गया हजारों की संख्या में लोगों ने भगवान राम के दर्शन किये और भगवान राम का आशिरवाद प्राप्त किया इस मौके पर राम चरित मानस अखंड पाट का भी आयोजन किया ग जिसमें स्थानी लोगों के साथ साथ प्रेटकों ने भी बर्चर कर हिस्सा लिया और प्रसाद ग्रहन किया शिमला सूद सबा के अध्यक्ष संजे सूद ने कहा कि हर वर्ष की भांती इस वर्ष भी राम मंदिर में राम नवमी पर बड़ी धूमधाम से मनाया गया उन्होंने कहा कि भगवान राम के जनम दिवस के उपलक्ष पर मंदिर में पूजा पार्ट के साथ साथ हवन का भी आयोजन किया गया तो आपके माधियम से सभी शहर भासियों को जो है इस राम नवमी के सुब्स पर बहुत बात पदाई और जैसे कि अह साल की भांती सूद सभा शिमल ग्यारा बजे मंदिर में कथा प्रबचन शुरू हुए और ठीक बारा बजे महाराज प्रकास्च चितन्याजी ने राम जनम करवाया और उसके बाद भग जनों ने राम जनम का उत्सब बड़े अर्स्व लास से उलाया मनाया इसके साथ ही अभी जो है उपर कथा प्रबच सीटी चैनल शिम्ला